हेलो दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में आप लोगों का बहुत-बहुत सवागत है गाईज तो आज बात करने वाले हैं दो सेल्इूलर का, एक BSNL का और एक जियो का यह दोनों में कमप्रिजन करने वाले हैं पällen्स के लिए और yearly plan दूनों का क्या है और कितना दोनों में different है, किसमें कितना कम रूपया लग रहा है और किसमें कितना ज्यादा रूपया लग रहा है, यह मैं आज आपको बताने वाला हूं तो गाइज हम अभी कंपरीजन करने वाले हैं BSNL का पलाण और जियो का पलाण दोनों में कंपरीजन करने वाले हैं और दोनों में देखेंगे कि क्या कंपरीजन है और क्या डिफरेंट चलिए mobile screen पर चलते हैं और बताते हैं आपको क्या काम्परीजरन है तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग Gio का पलाउन देखते हैं कि Gio का पलाउन क्या आप लोग यहां पर देख सकते होगे कि 3 July 24 का यह launch हुआ है 3 July 24 को और इसमें से monthly plan yearly plan दोनों देखेंगे सबसे पहले मंतली प्लान का बात करते हैं जो गाईज जो सबसे पहले था हम लोग को जो डलाते थे 209, 249, 349 का ये पहले हम लोग डलाते थे लेकिन अब जो है एजेक्स्टिंग करके दूसरा जब चेंज हुआ पलाउन तो उसके बाद हम लोग देख पा लिडिटी उसका अभी जो है गाईज 299 रुपा देना पर रहा और वहीं के 299 रुपे की जो पलाउन थी दो जी भी पर डे 18 दिन के लिए वो अभी 389 रुपे देना पर रहा उसमें गाईज तो ये मंतली पलाने आप लोग देख सकते हैं और एरली का बात किया जा एन्वल तो अन्वल में भी आप देख सकते हैं कि 1569 रुपे कहा था पहले 24 जीभी 336 दिन के लिए 1899 रुपे अभी आ रहा है उसमें 24 जीभी ही आपको दिया जाएगा आप एक दिन में यूज करें या साल भर में यूज करें तो आपको 24 जीभी ही दिया जाएगा और आपका 999 बी सेनल में आप लोग भी देख सकते हैं कि ये जुलाई 2024 का पलान है सबसे पहले मंथली का पलान हम लोग देखते हैं कि मंथली का पलान क्या है तो सीधे दाउगुना आप लोग यहां पर देख सकते हैं 209 का जो पलान था वो अभी 209 में दिया जा रहा है अल्लिमिटेड कोल जिसमें से दो जीवी डाटा पड़े दिया जा रहा है और वालिटिटी गाइज इसका 45 जहां पर 209 में एक जीवी अभी आ रहा है जीओ में वहीं पर 28 दिन के लिए और यहां पर देख सकते हैं कि 209 में और 84 दिन के लिए जिसमें से तीन जीवी परड़े देया जा रहा है पर 299 में तो दोस्तों दोनों में आप लोगों ने देखा कि डिफरेंट पलान का था मंतली पलान और यरली परान चलिए आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में